हेलो my dear friends, मैं मंगल आप सभी का Awadh Academy के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ मैं एक बार फिर से उपस्थित हूं। तो चलिए बिना देर किए हुए हम अपने पहले प्रश्नों को शुरू करते हैं। ये रहा आज का हमारा पहला प्रश्न। तापक्रम बढ़ने पर यदि प्रतिरोध घटता है, तापक्रम बढ़ने पर यदि प्रतिरोध घटता है तो वह है ए अतिचालक, बी अर्धचालक, सी विद्युतरोधी और डी ए और बी दोनों। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही, बिल्कुल D is the right answer बाबू। ए और बी दोनों। ताप बढ़ने पर यदि प्रतिरोध घटता है तो वह अतिचालक और अर्धचालक दोनों में आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित अम्लों में से कौन सा प्रबल अम्ल है? जी हाँ, निम्नलिखित अम्लों में से कौन सा प्रबल अम्ल है? ए लैक्टिक अम्ल, बी एस्कॉर्बिक अम्ल, सी सल्फ्यूरिक अम्ल, डी फार्मिक अम्ल। जल्दी उत्तर दीजिए। जी हाँ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जी जी बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही, बिल्कुल बाबू, C is the right answer, C is the right answer, sulphuric acid. अम्लों में सबसे प्रबल अम्ल जो होता है सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएच, पीएच में पी का, पी किसका सूचकांक है? जी हाँ, पीएच मान जो होता है पीएच में पी किसका सूचकांक है? ए पुषांश का, बी पावर का, सी दोनों का, डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा बाबू? जी हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल, A is the right answer, पुषांश। PH में पी जो है पुषांश का समोधक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, तो इसमें डॉट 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 ए छः सहसंयोजक आबंध है, बी सात सहसंयोजक आबंध है, सी आठ सहसंयोजक आबंध है और डी नौ सहसंयोजक आबंध है। जल्दी उत्तर दीजिए आप। एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच है, तो इसमें कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं जल्दी बता दीजिए। बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल, B is the right answer बाबू, सात सहसंयोजक आबंध होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है तो इसका मतलब क्या है? खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही थी इसका मतलब क्या है? भोजन पूरी तरह नहीं पका, बी ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, सी ईंधन आर्द्र है, डी ईंधन पूरी तरह से जल रहा है। जल्दी उत्तर दीजिए।
बहुत अच्छे, जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही, बिल्कुल बाबू बिल्कुल बिल, बिल्कुल B is the right answer Babu, B is the right answer. ठीक है, खाना बनाते समय ये बर्तन की तली बाहर से काली हो रही तो इसका मतलब है कि ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, क्योंकि जब ईंधन पूरी तरह से जलेगा नहीं तो उसमें धुआं होगा और बर्तन की बाहरी परत काली पड़ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी लवण होते हैं, सभी लवण होते हैं विद्युत अनअपघट्य दो, विद्युत अपघट्य सी, अस्थायी अपघट्य डी, उदासीन। जल्दी बताएं। बिल्कुल बहुत सही, बिल्कुल B is the right answer Babu, B is the right answer. सभी लवण होते हैं विद्युत अपघट्य होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब सदैव बनता है। जी हाँ, उत्तल दर्पण से, उत्तल दर्पण से सदैव, उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब सदैव बनता है। ये वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच, बी वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच, सी ध्रुव व फोकस के बीच, डी कभी भी नहीं बन सकता। बिल्कुल सही उत्तर दीजिए बाबू, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बिल्कुल C is the right answer, C is the right answer. ध्रुव व फोकस के बीच, उत्तल दर्पण का प्रतिबिंब सदैव ध्रुव व फोकस के बीच बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, आवृत्त का आवर्तकाल का गुणनफल होता है। जी हाँ, आवृत्त के आवर्तकाल का गुणनफल होता है A one B four C two D eight. जल्दी उत्तर दीजिए, क्या होता है? जी हाँ, बहुत अच्छे, बिल्कुल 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 भैया, A is the right answer. आवृत्त तथा आवर्तकाल का गुणनफल हमेशा एक होता है। ठीक है, हमेशा एक होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर लीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाली सभी वीडियो मिल सके। आपको आज मैं मैथ का वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ, कुछ समस्याएं होने के कारण मैं आपको वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन आपको नंबर सिस्टम का पार्ट सिक्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ आपको अगले दिन मिलेगा। चलिए हम अपने अगले प्रश्न में चलते हैं। ये रहा हमारा अगला प्रश्न, जल में तैरता, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम का के कारण संभव है? जी हाँ, जल में तैरना न्यूटन के किस गति नियम के कारण संभव है? ए तृतीय नियम, बी द्वितीय नियम, सी प्रथम नियम, डी सभी। जल्दी उत्तर दीजिए बाबू। बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल, A is the A is the right answer भैया, A is the right answer. Newton के तृतीय गति नियम के कारण संभव है। ठीक है, न्यूटन के तृतीय गति नियम के कारण जल में तैरना संभव है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा की सतह के पलायन वेग का मान पृथ्वी की सतह की अपेक्षा कम होता है। चंद्रमा की सतह का पलायन वेग का मान पृथ्वी की अपेक्षा सतह की अपेक्षा कम होता है, क्योंकि चंद्रमा का कोई वायुमंडल नहीं है जबकि पृथ्वी पर है। ए चंद चंद्रमा सूर्य से अधिक निकट है, बी चंद्रमा का द्रव्यमान कम है, सी चंद्रमा की त्रिज्या, डी पृथ्वी की त्रिज्या से कम। बताएं भैया। बहुत अच्छे, जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, B is the right answer. चंद्रमा का द्रव्यमान कम होता है। जी हाँ, चंद्रमा की सतह का पलायन वेग का मान पृथ्वी की सतह की अपेक्षा कम होता है, क्योंकि चंद्रमा का कोई भी वायुमंडल नहीं है, जबकि पृथ्वी पर चंद्रमा का पृथ्वी का मान चंद्रमा के द्रव्यमान से कम होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी द्रव में पृष्ठीय तनाव के कारण बल सक्रिय होता है। किसी द्रव में पृष्ठीय तनाव के कारण बल सक्रिय होता है। ए सतह पर लंबवत रूप में, बी हमेशा क्षैतिज, सी सतह से स्पर्श रेखा के रूप में, डी हमेशा ऊर्ध्वाधर। जल्दी उत्तर दे दीजिए बाबू। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल भैया, A is the right answer. सतह पर लंबवत रूप में किसी द्रव की पृष्ठीय तनाव का कारण जो है सतह पर लंबवत रूप से प्राप्त होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समान शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है। जी हाँ, एक समान शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है। A zinc, B ammonium chloride, C गंधक एसिड, डी मैग्नीज डाई मैग्नीज डाइऑक्साइड। जल्दी जल्दी बताएं बाबू क्या होता है। बहुत अच्छे, बिल्कुल भैया, B is the right answer. एक समान शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य के रूप में अमोनियम क्लोराइड होता है। ठीक है, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली हमारी सभी वीडियो आपको मिलती रहे। धन्यवाद।